हेलो गाइज, मेरा नाम है अंगद और आप लोग देख रहे हैं YouTube channel Angad प्रजापति। तो गाइज आज मैं आपको बताने वाला हूं कि दुनिया के महान वैज्ञानिक आइंस्टाइन, उनके दिमाग के साथ क्या हुआ जब वो मर गए। तो गाइज आज इसी के बारे में बात करेंगे और कुछ नया सीखेंगे। तो आइए गाइज वीडियो स्टार्ट करते हैं और कुछ नया सीख लेते हैं। गाइज आइंस्टाइन की मृत्यु के बाद उनका जो दिमाग है उनके डॉक्टर डॉक्टर थॉमस हार्वे ने निकाल लिया। गाइज आपको बता दूं कि मरने से पहले डॉक्टर थॉमस हार्वे ही इनका इलाज कर रहे थे और गाइज इन्होंने बिना इनके घर वाले के पूछे इनका जो दिमाग है वो निकाल लिया और निकालने के बाद में इन्होंने उस दिमाग को एक ऐसे डब्बे के अंदर रखा जिसके अंदर कई दिन तक इसको सेव करके रखा जा सकता है, यानी कि वह दिमाग जो है ख़राब नहीं होगा। गाइज आपको बता दूं कि इनका ऐसा करने से इनको नौकरी से निकाल दिया गया, फिर भी इन्होंने उस दिमाग को किसी को दिया नहीं, यानी कि बार-बार डॉक्टरों के मांगने पर फिर भी इन्होंने उस दिमाग को इनको दिया नहीं। और गाइज एट लास्ट में इन्होंने इसको ऐसी जगह पर रखा जिससे कि इसको कई दिन तक सुरक्षित रखा जा सकता है। और गाइज इन्होंने इसके बाद में इस दिमाग के ऊपर जांच पड़ताल किया, फिर भी गाइज इनको कुछ भी नहीं पता चला कि इसके अंदर ऐसा क्या है, क्योंकि यह जो दिमाग था नॉर्मल दिमाग की तरह था, यानी कि जो आम इंसान का जो दिमाग होता है वैसा ही था। गाइज करीब 40 साल के बाद थॉमस हार्वे ने इनके बेटे से रिक्वेस्ट किया तो इनके बेटे ने इस इनके दिमाग के ऊपर एक्सपेरिमेंट करने के लिए कह दिया, यानी कि आज्ञा दे दिया। इसके बाद में डॉक्टर थॉमस ने उस दिमाग को वैज्ञानिकों को सौंप दिया और वैज्ञानिकों ने इस दिमाग के ऊपर रिसर्च किया तो पाया कि इसके अंदर जो तंत्रिका तंत्र होती है वह उसकी मात्रा जो है बहुत ज़्यादा है और ये जो दिमाग है दूसरे दिमाग के मुकाबले से थोड़ा सा बड़ा है। और वैज्ञानिकों ने दिमाग को काट के देखा तो इसके अंदर इन्होंने पाया कि इनका जो दिमाग है इसके अंदर जो सेल्स है बहुत ज़्यादा मात्रा में है और गाइज इसके अंदर कुछ भी नहीं मिला। गाइज आपको पता ही होगा जो तंत्रिका तंत्र होती है इसका काम क्या होता है, यानी न्यूरॉन्स का काम क्या होता है। ये जो है ये इलेक्ट्रिकल करंट पैदा करता है जिससे कि हमारे जो संदेश है एक से दूसरे तंत्रिका तक आसानी से पहुंच जाए। और गाइज यही चीज़ उनके शरीर के अंदर ज़्यादा थी जिससे उनका जो काम और काम और सोचने की शक्ति थी बहुत तेज़ थी। तो गाइज अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर हमारे आप चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को।